नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel paramedical update पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं UP ANM GNM merit list 2023 के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट ने जिन्होंने एएनएम और जीएनएम का एप्लीकेशन फॉर्म भरा है, जो मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होना है, डायरेक्ट एडमिशन होगा और सभी कॉलेज हैं वो सारे गवर्नमेंट रहेंगे, तो वो सभी स्टूडेंट अब मेरिट लिस्ट का वेट कर रहे हैं। तो मेरिट लिस्ट कब आएगी, ये ही सभी स्टूडेंट्स का सवाल है। तो फ्रेंड्स, मेरिट लिस्ट है वो जल्द से जल्द आने वाली है। आज आपका 9 अगस्त हो गया, अगले 5 से 6 दिन के अंदर आपको इसकी मेरिट लिस्ट अवश्य देखने को मिल सकती है। तो फ्रेंड्स, उससे पहले आपको एक बात का और ध्यान रखना है, जैसे ही मेरिट लिस्ट आ जाएगी उसके बाद से ही आपका एडमिशन प्रोसेस है, जिस कॉलेज का आपका नाम आएगा उसमें आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। पूरा प्रोसेस क्या रहेगा तो हम आपको वीडियो के द्वारा आपको अपडेट करते रहेंगे। तो उससे पहले आपको डॉक्यूमेंट रेडी रखने हैं ताकि एडमिशन के दौरान कोई भी परेशानी ना हो। जैसे ही आपने, अगर आप यूपी के हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट आपको दिखाना पड़ेगा और डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। अगर आप यूपी के अलावा अदर स्टेट से, बिहार से, राजस्थान से अप्लाई किए हैं तब आपको जनरल में काउंट किया जाएगा, तब आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, वो इसमें आपको काउंट नहीं किया जाएगा। तो ध्यान रहे, अगर आप यूपी के हैं तो आपको यूपी का डोमिसाइल सर्टिफिकेट अवश्य आपको नया बनवाना चाहिए, क्योंकि इसकी जो अब डॉक्यूमेंट्स की है लगभग तीन साल हो गई है, तीन साल तक आपको रिन्यू करवाना पड़ता है, चाहे वो डोमिसाइल हो, कास्ट सर्टिफिकेट हो, चाहे वो इनकम सर्टिफिकेट हो। अब बात आ जाती है शॉर्ट लिस्ट कितने होंगे, क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है, मैं मोटा मोटा अंदाज़ा बता दूं, आपकी जो जीएनएम की जो सीटें हैं, तो जीएनएम की आपकी जो सीटें हैं वो आपकी चार सौ लगभग तिरपन सीट है। अगर इसका हम तीन गुने बच्चे शॉर्टलिस्ट किए जाते हैं तो लगभग आपके तेरह सौ उनसठ आपके बनते हैं। तो लगभग आपके बारह सौ से लेकर, जीएनएम की मैं ओनली बात बता रहा हूँ, बारह सौ से लेकर आपका तेरह सौ स्टूडेंट्स को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। ये डाटा एक्यूरेट होने वाला है, करेक्ट होने वाला है और यही लास्ट ईयर भी रहा था। ये हमने जीएनएम का आपको बता दिया। तो जीएनएम का लगभग लगभग आपके बारह सौ तेरह सौ स्टूडेंट्स को जो आपके टॉप के होंगे उन्हें शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और उन्हें उसकी मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। और कौन कौन फिर उसके बाद जो भी, इसलिए तीन गुना हो जाता है क्योंकि हर स्टूडेंट एडमिशन नहीं लेता है, क्योंकि जो भी स्टूडेंट अपने पास नज़दीक चाहते हैं और दूर मिलता है तो वो सेकंड मेरिट लिस्ट का वेट करते हैं। यही बात आ जाती है अगर एएनएम वालों के लिए, एएनएम वालों के लिए कितना होना चाहिए, तो एएनएम वालों की लगभग लगभग आपकी जो सीटें हैं अट्ठारह सौ सीटें हैं, इसका भी लगभग तीन गुना कर देते हैं तो आपका ये चौवन सौ सीट हो जाती हैं। तो इसी का हम मोटा मोटा माने लगभग साढ़े पाँच हज़ार स्टूडेंट हैं, ये ए एन एम के लिए सिलेक्ट किए जाने हैं। तो यही इसका डाटा रहेगा, बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ। तो साढ़े पाँच हज़ार आपके जो स्टूडेंट हैं वो ए एन एम के लिए सिलेक्ट होंगे। तो ये डाटा है शॉर्ट लिस्ट का, मैंने आपको मोटा मोटा अंदाज़ा बता दिया है, यही आपका इसमें रहने वाला है। और आप कम से कम पाँच से छः दिन और वेट आपको करना पड़ सकता है। ये इसके बाद से ही आपको जो मेरिट लिस्ट है आपको शो होने लग जाएगी। कहाँ मेरिट लिस्ट आएगी, कैसे पता चलेगा, आइए आपको उसको भी दिखा देते हैं और इसकी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं। फ्रेंड देख पा रहे होंगे ये हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए हैं। तो इसके बाद में आपको जो ऑफिशियल वेबसाइट है D G M H U P dot G O V dot in, ये आपकी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन इंक्लूड होती हैं। तो देख पा रहे होंगे एक ऑप्शन है यहाँ पे, यहाँ से ही आपने अपना फॉर्म है वो फिल किया होगा। तो ये देख पा रहे होंगे ये वाला पोर्टल है। अब इस यहाँ पर ऐसे हम क्लिक करके देखते हैं तो जो इन्फॉर्मेशन पहले दे रखी थी वो अब यहाँ से अब हटा दी गई हैं। तो यहाँ से हम पहले ए एन एम और जी एन एम सेलेक्ट करते थे, इसमें केवल अब सिलेक्ट का ही ऑप्शन आ रहा है। तो जो अपडेट है मेरिट लिस्ट की वो आपको यहाँ पे बैक आ जा देना, वो कहाँ आएगी, तो यहाँ से आप बैक आ जाने के बाद में मैं आपको पहले बैक ले जाता हूँ। बैक आ जाने के बाद में नीचे आपको जाना होगा। नीचे जाने के बाद में देख पा रहे होंगे अब लेटेस्ट न्यूज़ ये है। यहाँ से आपको यहाँ पर मेरिट लिस्ट का ऑप्शन नया आ जाएगा, उसके आगे ऐसा एक दिखाई देने लग जाएगा कि ये हमारा। और इसके अलावा इसको नोटिस हमें एक बार डाउनलोड करके एक बार आपको और दिखा देते हैं कि क्या क्या थी और क्या क्या बातें इसमें की गई थी। तो ये ये परफॉर्मा था, ये जी एन एम वालों के, जो कि तीन वर्ष कोर्स होता है जिसमें नौ आपके राजकीय प्रशिक्षण केंद्रों पर एडमिशन होना था। और ये एडमिशन प्रोसेस है आपका एक सात से लेकर इकतीस सात तक चला गया था, यानी कि जुलाई के तक चला गया था। और इंटरमीडिएट आपसे मांगी गई थी चालीस परसेंट के साथ में। आप इसके साथ ही आपका ए एन एम है, ए एन एम वालों के लिए भी ये प्रोसेस इसमें देख पा रहे होंगे। और आवेदन शुल्क है आपसे कैटेगरी वाइज सौ रुपये और दो सौ रुपये लिया गया था। आरक्षण है, मेल और मेल और फीमेल कैंडिडेट्स हैं, जी एन एम वालों के लिए अप्लाई कर सकते थे, ए एन एम केवल फीमेल कैंडिडेट हैं वही अप्लाई किए होंगे। तो दस परसेंट सीटें हैं वो केवल मेल कैंडिडेट्स की हैं और पंद्रह परसेंट सीटें हैं वो ए एन एम जो कर्मचारी रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग में रहे हों चाहे एन एच एम में रहे हों, उनके लिए पंद्रह परसेंट सीट है जो कि पाँच वर्षों से निरंतर कार्य कर रहे थे, तो उनके लिए पंद्रह परसेंट और दस परसेंट उसका तो पच्चीस परसेंट ये सीटें इनमें सीधे सीधे आरक्षित की गई हैं। और आपकी जो समय सीमा है सत्रह वर्ष रखी गई थी और अधिकतम आपकी पैंतीस वर्ष रखी गई थी, जो कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस से गणना की गई थी। और आपका चयन है वो हाई स्कूल और इंटर के अंकों के आधार पर किया जाएगा। और ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, देख पा रहे होंगे ब्लैक में।
यही प्रोसेस है, मैंने आपको पूरा बता दिया है, जो कि अब इंग्लिश में है। तो ये मैंने आपको बता दिया। इसके बारे में मैं कॉलेज के बारे में बताऊंगा कि कितनी सीटें किस कॉलेज में हैं और इसके अलावा जो आपका एडमिशन होना है उसमें आपकी फ़ीस कितनी लगनी है, हॉस्टल फ़ीस, हॉस्टल आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो नेक्स्ट वीडियो उस पर आने वाली है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना है, क्योंकि आपको उत्तर प्रदेश एएनएम और जीएनएम से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। Thanks for watching.